Yes, ready, start. उपाध्यक्ष महोदय, आंध्र में जो राष्ट्रपति शासन लागू है उसका विरोध करने के लिए खड़ा हुआ हूँ। विरोध इसलिए कर रहा हूँ कि राष्ट्रपति शासन कितना भी अच्छा हो उसे अधिक समय तक लागू नहीं किया जा सकता तथा आंध्र में जो परिस्थिति पैदा हुई है उस परिस्थिति का वह कोई उपाय नहीं है। मैंने आदरणीय मंत्री महोदय के भाषण को पूरे ध्यान से सुना। उन्होंने इस विषय में जो अपनी भावना प्रकट की, मैं उसका आदर करता हूँ। प्रजातंत्र में जिनको विश्वास है और हमें पूरा विश्वास है और हम चाहते हैं कि प्रजातंत्र इस देश में और बढ़े, किंतु इसकी सबसे बड़ी जिम्मेदारी राज्य शासन चलाने वाले दल पर आती है। इसको वह न भूले, क्योंकि हम जो भी करें उसके पीछे एक सिद्धांत की जरूरत होती है। जैसा मंत्री जी ने बताया, उन्नीस सौ तिरपन में जब आंध्र का निर्माण हुआ तब वह पूरा आंध्र नहीं था, केवल मद्रास में जितना हिस्सा था वह अलग हो गया। इसलिए उन्नीस सौ तिरपन में जो हो गया वह किसी सिद्धांत के आधार पर नहीं हुआ था, न कोई भाषा का सिद्धांत था, न कोई प्रशासनिक सुविधाओं की बात थी और न कोई क्षेत्रीय विकास का प्रश्न था, कुछ भी नहीं था। यह जो गलत परंपरा आप लोगों ने डाली है, इसका मुकाबला कैसे करें, यह हमको समझ में नहीं आता। प्रजातंत्र की दुहाई देना आसान है, लेकिन उस पर व्यावहारिक रूप से चलना मुश्किल है। पुर्तगाली शासन से मुक्त होने के बाद क्या गोवा में चुनाव नहीं हुआ? क्या महाराष्ट्र में लोगों ने इसका विरोध नहीं किया? वे गोवा को महाराष्ट्र में मिलाना चाहते थे। जब जनता की राय प्रकट हो गई तो फिर उसको महाराष्ट्र से क्यों नहीं मिलाया गया? प्रजातंत्र और क्या है? जनता की राय जानने का और क्या साधन है? मैं एक बात और पूछना चाहता हूँ। प्रांतीय पुनर्गठन आयोग के बनने के बाद कई बातों पर विवाद चला। यह विवाद आज भी चालू है। अब चुनाव द्वारा जो राय प्रकट होती है उसको लीजिए। उन्नीस सौ सत्तावन के उपरांत देश में प्रत्येक पाँच वर्ष के बाद कई चुनाव हुए। सब चुनावों में वहाँ की जनता ने अपनी राय प्रकट की।
चूँकि जनता की राय आपको नहीं माननी थी, इसीलिए आपने महाजन कमीशन बैठाया। इस आयोग की सिफारिशें आई, लेकिन अब आप उसको भी लागू करने के लिए तैयार नहीं हैं। सरकार महाजन कमीशन की सिफारिश लागू करने के लिए तैयार नहीं है और न जनता की राय मानने के लिए। अब और क्या रास्ता है? आप लोगों के बीच में लटकाए हुए हैं किस लिए? यह अनिश्चितता ही विकट समस्याएँ उत्पन्न करती है। प्रजातंत्र के आधार पर आप कोई काम करना चाहते हैं तो उसका कोई ढंग भी होना चाहिए। पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश सबको लेकर पचास लाख लोगों की राय आपके सामने थी, लेकिन चंडीगढ़ को लेकर शाह कमीशन बना दिया गया। उसकी रिपोर्ट आई तो आप उस पर भी अमल नहीं करना चाहते, वह झगड़ा आज भी चालू है। इसी प्रकार नदियों के पानी के बंटवारे पर भी झगड़े चालू हैं। पानी का उपयोग कैसे करें, पानी का बंटवारा कैसे करें, कोई सिद्धांत नहीं बनाए गए हैं। कुछ समय और कुछ समझ में नहीं आता। राष्ट्रीय सिद्धांत, राष्ट्रीय हित सब भूल गए। वास्तविकता यह है कि आप कुछ ठोस कार्य नहीं करना चाहते, कोई सिद्धांत सामने रखकर नहीं चलाना और चलना चाहते। इसलिए इसीलिए आज यह स्थिति पैदा हुई है। इतना होने के बाद भी यह कहना कि विरोधी दलों ने ऐसी स्थिति पैदा की है, सही नहीं है। ऐसी स्थिति में भी प्रधानमंत्री स्वयं स्थिति का जायजा लेने के लिए आंध्र नहीं गई। प्रधानमंत्री वहां स्वयं क्यों नहीं गई, आपको उस पर गंभीरता से विचार करना होगा। जिस समय पंचसूत्री कार्यक्रम के रूप में मुल्की नियम का कानून पास हुआ, हमने उसी समय उसका विरोध किया था और यह कहा था कि इससे किसी को संतोष नहीं होगा। उन्नीस सौ उनहत्तर से पृथक तेलंगाना की जो मांग आई और जो लोग चुनकर आए, उन्होंने शांतिपूर्ण तरीके से अपनी बात आपके सामने रखी, किंतु आप लोगों ने यह तय किया अभी जो जैसा है वैसा ही रहेगा। जब शांतिपूर्ण तरीके से जनता अपनी राय प्रकट करती है तो आप उसका गलत अर्थ निकाल कर यह कह देना शुरू कर देते हैं कि आंदोलन बिल्कुल समाप्त हो गया है। आपकी इन बातों से जनता फिर वही काम करना शुरू करने पर उतारू हो जाती है।
इस सब के लिए कौन जिम्मेदार है? इसकी सीधी जिम्मेदारी सरकार के ऊपर है। खेद की बात है कि सरकार इन सब बातों का ठीक प्रकार से विश्लेषण न करते हुए विरोधी दलों को दोष देती है, मानो यह सब हम करा रहे हैं। हमने अनेकों आंदोलन चलाए हैं, जेलों में गए, क्या इनमें कहीं पर भी हिंसा हुई? हम कभी भी हिंसा पसंद नहीं करते और न ही उसमें विश्वास करते हैं। हम तो प्रजातांत्रिक तरीके से चलने में विश्वास करते हैं। इसलिए मैं निवेदन करना चाहता हूं कि आप किसी भी मसले पर सबसे पहले जनता की राय जानने की कोशिश करें। जितने सदस्य हैं उनकी राय लीजिए, शांतिपूर्ण तरीके से मसले को हल कीजिए। राष्ट्रपति शासन इसका कोई हल नहीं है। विराम समाप्त।